Welcome बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 8 Vigyan bharti थर्ड इकाई 18। हमारा टॉपिक है बच्चों एमएस वर्ड। हमारे जो लर्निंग आउटकम्स हैं वो हमें क्या-क्या सीखने हैं। वर्ड डॉक्यूमेंट में इमेज लगाना, ठीक है, हम वर्ड डॉक्यूमेंट में इमेज लगाना सीखेंगे। स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक, इसको चेक करेंगे। कीबोर्ड की शॉर्ट की हम सीखेंगे, टेबल का उपयोग करना सीखेंगे और प्रिंट करना सीखेंगे। इस चैप्टर में हम इतनी चीजों को सीखेंगे बच्चों। तो इसको पहले हम पढ़ेंगे और साथ ही साथ हम इसका प्रैक्टिकल भी करके सीखेंगे बच्चों। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। हम एमएस वर्ड में पैराग्राफ फॉर्मेटिंग, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग एवं कलरिंग पर कार्य करना सीख चुके हैं। पिछली कक्षाओं में बच्चों हमने इसे सीख लिया है। कभी-कभी वर्ड डॉक्यूमेंट को अधिक आकर्षक और प्रभावी बनाने के लिए हमें इमेज यानी कि फोटो लगाने की आवश्यकता होती है। कभी-कभी क्या होता है, हम वर्ड डॉक्यूमेंट में क्या कर रहे हैं, केवल लिख रहे हैं टेक्स्ट टेक्स्ट टेक्स्ट, ठीक है, और कभी-कभी उसको और अच्छा बनाने के लिए हमें उसमें इमेज लगाना होता है। जैसे कि हमारी यहाँ पर जो पिक्चर आपको दिख रही है, तो इसमें देखिए यहाँ तक टेक्स्ट लिखा हुआ है। टेक्स्ट का मतलब है कि शब्द लिखे हुए हैं ना, और इसमें यहाँ पर देखिए इस तरह से इमेज लगी हुई है, तो हमें ये पढ़ने में अच्छा लग रहा है। अगर इमेज ना होती, चित्र ना होता, केवल यहाँ लिखा लिखा होता, तो हमें थोड़ा सा बोरिंग और उबाऊ फील होता। तो वर्ड डॉक्यूमेंट को आकर्षक बनाने के लिए हम उसमें कुछ इमेज डालते हैं। डॉक्यूमेंट में इमेज लगाने के लिए हम सबसे पहले मेन्यू बार के इंसर्ट बटन पर टिक करते हैं। तो सबसे पहले तो हम वर्ड खोलेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके मेन्यू जो बार है उसमें हम इंसर्ट टैब पर क्लिक करेंगे। तो इंसर्ट टैब का रिबन खुलकर आ जाता है। इसमें इमेज सेक्शन पर क्लिक करने पर कंप्यूटर और इंटरनेट से इमेज खोलने के लिए ऑप्शन खुल के आ जाते हैं। अभी हम इसको करके सीखेंगे तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा। जैसे कि आपको देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि हम कहाँ जाएंगे, पहले हम जाएंगे इंसर्ट ऑप्शन में। आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा, अभी ये कंप्यूटर पे हम अच्छे से देखेंगे। उसके बाद हम कहाँ जाएंगे, पिक्चर ऑप्शन पे। पिक्चर ऑप्शन में हमसे खुल जाएगा दिस डिवाइस या ऑनलाइन पिक्चर, मतलब कि हमारे कंप्यूटर में कोई पिक्चर है उसको हम लेना चाहते हैं या हम ऑनलाइन सर्च करके इमेज लेना चाहते हैं बच्चों। इनकी सहायता से उचित इमेज को सिलेक्ट कर वर्ड डॉक्यूमेंट में वह इमेज आ जाती है। फिर हम जिस फोटो को सिलेक्ट करते हैं, जिस इमेज को सिलेक्ट करते हैं, वो वर्ड डॉक्यूमेंट में आ जाती है। ठीक है, तो अब इसे हमने पढ़ लिया, अब हम इसे करके सीखेंगे। ओके बच्चों, इमेज इंसर्ट करने के लिए बच्चों सबसे पहले हम यहाँ पर टाइप करेंगे एमएस वर्ड। एमएस वर्ड को हम टाइप करेंगे, ये हमारा खुल जाएगा एमएस वर्ड। इसको हम ओपन कर लेंगे।
उसके बाद हम न्यू डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से कोई भी टेम्पलेट ले लेंगे। तो बच्चों इस तरह से हमारा एक इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे हमको पिक्चर इंसर्ट करनी है, तो सबसे पहले हम इन मेन्यू बार में इंसर्ट ऑप्शन को क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इंसर्ट ऑप्शन दिख रहा है, ये मेन्यू बार है, ये है इंसर्ट ऑप्शन, को क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद हम जाएंगे पिक्चर वाले ऑप्शन पे। जैसे हम इसको क्लिक करेंगे एक हमारा ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल के आएगा, जिसमें लिखा है देखिए दिस डिवाइस, यानी अगर हमको इस कंप्यूटर में से कोई इमेज लेनी है तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे। दूसरा है हमारा ऑनलाइन पिक्चर्स, यदि हमको कोई पिक्चर गूगल से लेनी है तो हम ऑनलाइन पिक्चर्स क्लिक करेंगे। तो हम दोनों तरीका करके देखते हैं। पहले हम चूज करते हैं दिस डिवाइस। दिस डिवाइस मैंने चूज किए तो यहाँ पर हमारी सारी पिक्चर्स आ गई बच्चों। अब मान लीजिए मुझे यहाँ से कोई भी पिक्चर, ये पिक्चर यहाँ पर अपलोड करनी है, इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद हम क्लिक करेंगे इंसर्ट। इंसर्ट क्लिक करते ही ये पिक्चर देखिए यहाँ पर हमारी आ गई। ठीक है, अब हम दूसरा तरीका सीखेंगे। मान लीजिए हमको एक और इमेज यहाँ पर इंसर्ट करनी है। इंसर्ट में जाएंगे बच्चों हम और पिक्चर्स को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम क्लिक करेंगे ऑनलाइन पिक्चर्स को। अब यहाँ पर हमारा एक नया पॉपअप खुल जाएगा। यहाँ पर हम सर्च करेंगे स्कूल पिक्स। मान लीजिए हमको ये वाली पिक्चर इसमें इंसर्ट करनी है, तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे और हम इंसर्ट बटन दबाएंगे। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर हमारी ये पिक्चर जो है बच्चों आ जाएगी। तो हमने देखा कि किस तरह से हम पहले इंसर्ट मेन्यू में जाते हैं, फिर हम पिक्चर ऑप्शन में जाते हैं और हम दिस डिवाइस या ऑनलाइन डिवाइस से पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं। बच्चों हमने पिक्चर इंसर्ट करना सीख लिया। अब आगे हम पढ़ते हैं एमएस वर्ड में टेबल का उपयोग। एमएस वर्ड में किसी भी प्रकार के डेटा को तैयार करने के लिए हम टेबल का उपयोग करते हैं। जैसे सांख्यिकी के कुछ आंकड़ों को वर्ड पर लिखना है तो उसके लिए हम टेबल को इंसर्ट करते हैं। जैसे हमने पिक्चर उसमें डाला, उसी तरह अब हम टेबल डालेंगे। टेबल को आप समझ सकते हैं इस तरीके से बच्चों की एक चार्ट फॉर्म में डालना है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टेबल इंसर्ट करना। जब हम एमएस वर्ड के किसी डॉक्यूमेंट में किसी भी तरह के डेटा को सेट करना या तैयार करना होता है तो उसके लिए टेबल की आवश्यकता होती है। जब हमको कोई डाटा बनाना होता है तो उसके लिए हमें टेबल की आवश्यकता होती है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम टेबल को अपने अनुसार ड्रॉ कर सकते हैं या फिर हम बिना ड्रॉ किए हुए भी टेबल को इंसर्ट कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के मेन्यू बार की इंसर्ट टैब पर क्लिक करने पर रिबन बार खुलकर आ जाता है। इसको अभी हमने पिछले बार में भी सीखा। रिबन बार के टेबल ब्लॉक पर क्लिक करने से इंसर्ट टेबल और ड्रॉ टेबल के ऑप्शन खुल कर आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर हम इंसर्ट में गए तो यहाँ पर जब हमने टेबल सिलेक्ट किया तो ये पूरा ऑप्शन खुल के आता है, जिसमें हमारे पास ऑप्शन होता है कि या तो हम यहाँ से टेबल सिलेक्ट कर लें और या तो जो हम यहाँ पे बच्चों टेबल ड्रॉ कर लें।
इंसर्ट टेबल के अंतर्गत आवश्यकता अनुसार रो और कॉलम की टेबल इंसर्ट की जा सकती है, यानी हमको कितने रो चाहिए और कितने कॉलम चाहिए ये हमें डिसाइड करना होगा। मतलब बच्चों हमें कितने खड़े खाने और कितने पड़े खाने डालने हैं उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। हमें जितने रो और कॉलम चाहिए माउस की सहायता से हम उतने रो और कॉलम को सिलेक्ट करते ही वर्ड फाइल में टेबल इंसर्ट हो जाती है। ड्रॉ टेबल ऑप्शन से हम आवश्यकता अनुसार टेबल ड्रॉ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको अब चलिए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे सीखते हैं। बच्चों हमें सीखना है एमएस वर्ड में टेबल को इंसर्ट करना। इसके लिए हमें कहाँ जाना है? इसके लिए हमें जाना है फिर से अपने इंसर्ट ऑप्शन। किस पर? इंसर्ट ऑप्शन पे। कोई भी चीज इंसर्ट करनी है तो हमें कहाँ जाना है? इंसर्ट ऑप्शन पे। हमने जैसे ही इंसर्ट ऑप्शन क्लिक करेंगे बच्चों तो ये हमारा रिबन बार खुल के आ जाएगा। इस बार हमें टेबल करना है तो हम ये टेबल वाला कॉलम जो आपको दिख रहा है इस वाले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे। इसको खोलते ही बच्चों यहाँ पर देखिए, अगर मैं यहाँ पर सिलेक्ट करती हूँ इस तरीके से हमारे खाने तो इस तरह से टेबल बनता जा रहा है। अगर हम इस तरफ सिलेक्ट करेंगे तो हमारे इस तरफ से बनेंगे। जितने भी हमें चाहिए रो और कॉलम्स उनको हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा एक टेबल इंसर्ट हो गया। अब इसमें हम जो भी चाहें वो यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर और यहाँ पर, इस तरीके से हम यहाँ पर कुछ भी टाइप कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा पहला तरीका कि हमें डायरेक्ट टेबल इंसर्ट करना है। अब हम दूसरे तरीके से सीखेंगे कि हम दूसरे तरीके से कैसे टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। तो पहले हमें फिर से इंसर्ट ऑप्शन पे जाना है, टेबल ऑप्शन खोलना है। इस बार हम ड्रॉ टेबल करेंगे, ठीक है, हम खुद ड्रॉ करेंगे तो हम ड्रॉ टेबल ऑप्शन खोल लेते हैं। तो इस तरह से बच्चों हम इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं। फिर हम यहाँ से खींचेंगे और यहाँ तक, जहां तक आपको चाहिए आप इस तरह से पकड़कर जो है पेंसिल से बना सकते हैं। फिर हम इधर से हम जितना बड़ा बॉक्स चाहें उतने बड़े बॉक्स हम ले सकते हैं। तो आप चाहिए तो इस तरह से पेंसिल से ड्राइंग कर सकते हैं, और या तो जो हमारे बुक में तरीका हमें दिया हुआ है पहला वाला वो ज्यादा इजी है। हम जाएंगे इंसर्ट ऑप्शन पे, फिर हम खोलेंगे टेबल ऑप्शन, उसके बाद हमें जितने भी रो और कॉलम चाहिए हम उसको सिलेक्ट करेंगे, जो है एक टेबल बन के आ जाएगी। अब हम इसमें कोई भी डाटा इंसर्ट कर सकते हैं। आप जो भी डाटा बनाना चाहते हैं उसको यहाँ पर आप बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है बच्चों एमएस वर्ड में स्पेलिंग और ग्रामर चेक करना। यानी हम एमएस वर्ड में लिखते समय यदि कोई स्पेलिंग या ग्रामर गलत कर देते हैं तो हम क्या कर सकते हैं कि वो ऑटोमेटिक हमें बता दे कि हमारी स्पेलिंग या ग्रामर गलत है। एमएस वर्ड में इस ऑप्शन का उपयोग स्पेलिंग और ग्रामर संबंधी गलतियों को चेक करने के लिए किया जाता है।
ये ऑप्शन उन यूजर या उपयोगकर्ता के लिए बहुत आवश्यक होता है जिनसे अंग्रेजी की कम जानकारी होने के कारण गलतियां हो जाती हैं। कभी-कभी क्या होता है बच्चों कि जानकारी रहते हुए भी भूलवश हमसे गलतियां हो जाती हैं, और या कभी-कभी होता है जैसे आप छोटे बच्चे हो, अभी आपको उतनी ग्रामर की नॉलेज नहीं, तो आपने कहीं गलत लिख दिया, तो क्यों ना हम कोई ऐसे फंक्शन का यूज करें कि जिससे हमारी जो गलती है वो हमें कंप्यूटर बता दे और हम उसे सही कर लें। तो इसके लिए जो ऑप्शन हम करते हैं उसके बारे में हम सीख रहे हैं। जब भी कोई यूजर कुछ गलत स्पेलिंग या ग्रामर की गलती करता है तो स्पेलिंग की गलती होने पर उस शब्द के नीचे लाल रंग की लाइन प्रदर्शित होने लगती है। जब स्पेलिंग में मिस्टेक करेगा तो रेड लाइन आ जाएगी, और यदि ग्रामर की गलती होती है तो हरे रंग की लाइन प्रदर्शित होने लगती है। यदि हमने ग्रामर में मिस्टेक की तो ग्रीन लाइन दिखेगी, जिससे यूजर को गलतियों का पता चल जाता है और जिसे वह सुधार यानी एडिट कर सकता है। स्पेलिंग या ग्रामर की गलतियों को ठीक करने के लिए आपको उस शब्द को सिलेक्ट करना होता है। पहले हमें उस शब्द को सिलेक्ट करना है जिसमें गलती है। इसके बाद आपको स्पेलिंग एवं ग्रामर वाले विकल्प में क्लिक करना होता है। आपके सामने कुछ शब्द के सुझाव प्रदर्शित होने लगते हैं, जिसमें से सही शब्द चुनकर आपको बदल देना यानी रिप्लेस कर देना है। स्पेलिंग और ग्रामर की गलतियों को सुधारा जा सकता है। तो अब हम इसको सीखेंगे कि हम इसको कैसे करेंगे। तो चलिए हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं। यहाँ पर मैंने पहला सेंटेंस सही लिखा है, माय नेम इज राम, मेरा नाम राम है। तो इसमें हमें कोई भी कलर की लाइन नहीं दिखाई दे रही। दूसरा सेंटेंस मैंने जानबूझ के गलत लिखा है, I have a book. Book की स्पेलिंग हमने यहाँ पे क्या लिखी है, बी ओ के, है ना, और यहाँ पे क्या आ गई, रेड लाइन, यानी हमारी यहाँ पे कौन सी मिस्टेक है, स्पेलिंग की मिस्टेक। तो जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे और उसके बाद हम स्पेलिंग एंड ग्रामर पे जाएंगे तो इस तरह का एक बॉक्स खुल के आएगा और यहाँ हमें सही स्पेलिंग दिखाएगा कि इसकी सही स्पेलिंग क्या होनी चाहिए, बी डबल ओ के, ठीक है। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे, क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम क्या कर देंगे, चेंज। अब मान लीजिए ये गलती मैंने अपने डॉक्यूमेंट में कई जगह की होती, तो हम क्या सिलेक्ट करते, चेंज ऑल, लेकिन हमने अभी केवल एक जगह की है तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे चेंज। जैसे ही हम इसको चेंज सिलेक्ट करेंगे तो ये हमसे पूछेगा कि do you want to continue the checking the remainder of the document, तो नहीं, मैं नहीं चाहती हूँ, मैं केवल इसी को सही करना चाहती हूँ, बस मेरा सही हो गया, बाकी मेरे डॉक्यूमेंट में कुछ है नहीं। तो देखिए यहाँ पर अब क्या आ गया, बुक और रेड लाइन हट गई। यहाँ पर देखिए बच्चों, मैंने जानबूझ के थोड़ी सी गलती की है, he are a good boy, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी हरे रंग की लाइन शो हो रही है, यानी यहाँ पर हमने कहीं ना कहीं ग्रामर की मिस्टेक की है, तो हमें उसे सही करने के लिए फिर से वही करना। पहले हम इस वर्ड को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर हमारा देखिए स्पेलिंग एंड ग्रामर वाला जो बॉक्स है इसको क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करते ही ही आर की जगह पे क्या होना चाहिए, इज। तो देखिए यहाँ पर हमें शो हो रहा है कि इज होना चाहिए, तो हम फिर क्या करेंगे, इसको करेंगे सिलेक्ट और हम कर देंगे चेंज।
अब ये फिर से हमसे पूछ रहा है कि क्या आप और देखना चाहते हैं, तो मैं नहीं देखना चाहता। और हमारा देखिए चेंज होके हो गया he is a good boy, और यहाँ से ग्रीन लाइन जो है हमारी पूरी तरह से हट चुकी है बच्चों। चलिए अब वापस से हम अपनी बुक की तरफ आते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है बच्चों एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट प्रिंट करना। यानी अब हमने डॉक्यूमेंट में पिक्चर भी लगा ली, हमने डॉक्यूमेंट में टेबल भी डाल दी, उसके बाद हमने डॉक्यूमेंट में अपनी ग्रामर और स्पेलिंग की भी मिस्टेक को अच्छे से चेक कर लिया। अब हमें क्या करना है, हमें डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना है, प्रिंट करके बाहर निकालना है। ठीक है, तो हम अब प्रिंट कैसे करते हैं वो सीखेंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, एमएस वर्ड के मेन्यू बार के फाइल मेन्यू पर क्लिक करना है। अभी हम इसको फिर से करके सीखेंगे, पहले पढ़ लेते हैं। एक ड्रॉप मेन्यू खुलकर आता है। अब क्या होगा, एक ड्रॉप मेन्यू खुलेगा जिसमें से प्रिंट ऑप्शन पर क्लिक करने से वर्तमान एक्टिव फाइल का प्रिंट प्रिंटर की सहायता से प्राप्त कर लिया जाता है। ठीक है, तो प्रिंटर से हमें प्रिंट मिल जाता है। एमएस वर्ड के फाइल मेन्यू के प्रिंट ऑप्शन का प्रयोग करने पर मॉनिटर स्क्रीन पर चित्र अनुसार प्रिंट डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित होता है। ठीक है, तो प्रिंट का डायलॉग बॉक्स खुल जाता है। उसके बाद क्या करना है, एमएस वर्ड की स्टैंडर्ड टूल बार पर दिए गए प्रिंट आइकन पर क्लिक करने पर अथवा कीबोर्ड पर कंट्रोल की और पी की को एक साथ दबाने पर भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट किया जा सकता है। यानी पहला तरीका है कि हम फाइल मेन्यू में जाएं और वहां पर जो है एक पॉपअप खुलेगा, उसमें से प्रिंट ऑप्शन सेलेक्ट करें। दूसरा तरीका है कि हम टूल बार पर ही दिए गए प्रिंट आइकन को क्लिक करें। तीसरा तरीका है कि हम कंट्रोल और पी बटन को एक साथ दबाएंगे तो भी हमारा प्रिंट आइकन खुल के जो प्रिंट का बॉक्स है वो आ जाएगा। तो तीनों तरीके अभी हम करके सीखेंगे। डायलॉग बॉक्स में पेज रेंज वाले भाग में दिए गए विकल्प में ऑल, करंट पेज या पेजेस किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर वांछित पेज अथवा पेजेस का प्रिंट आउट प्राप्त किया जा सकता है। इस भाग में दिए गए ऑप्शन ऑल को सिलेक्ट करने पर हम संपूर्ण डॉक्यूमेंट फाइल का प्रिंट प्राप्त कर सकते हैं। अब मान लीजिए हमें कोई बुक मिली हुई है, उसमें से हमें केवल दो या तीन पेजेस चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पेजेस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। मान लीजिए हमें केवल पहला पेज चाहिए जो खुला हुआ है, तो हम क्या सिलेक्ट करेंगे, करंट पेज सिलेक्ट करेंगे। और अगर पूरी की पूरी बुक ही हमको प्रिंट करनी है तो हम सिलेक्ट ऑल करेंगे। तीनों ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है करंट पेज, यानी जो पेज खुला हुआ है आपके सामने आप केवल वही प्रिंट करना चाहते हैं। कुछ और पेजेस प्रिंट करना चाहते हैं तो आप पेजेस ऑप्शन खोलेंगे। यदि आपको सभी पेजेस प्रिंट करने हैं तो आप ऑल डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे।
करंट पेज को सिलेक्ट कर हम केवल उस पेज का प्रिंट निकाल सकते हैं जिस पेज पर कर्सर स्थित है, यानी जो पेज खुला हुआ है हम केवल उसी का प्रिंट निकाल सकते हैं। प्रिंट डायलॉग बॉक्स में नंबर ऑफ कॉपीज के सामने दिए गए टेक्स्ट बॉक्स में यह निर्धारित किया जाता है कि जो प्रिंट निकाल रहे हैं उसकी कितनी कॉपी प्रिंट करनी है। उसके बाद हमसे पूछता है कि नंबर ऑफ कॉपीज कितनी चाहिए। मान लीजिए कि हमने विज्ञान का कोई चित्र प्रिंट करना है, ठीक है, तो हमने उस पेज को सिलेक्ट कर लिया। अब वो चित्र क्लास में दस बच्चों को चाहिए, तो हमें दस कॉपीज निकालनी होंगी, तो वहां पर हम कॉपीज ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। तो आइए अब हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर इसको करके देखते हैं। चलिए हम इसी पर करके देखते हैं। सबसे पहला तरीका क्या है, फाइल मेन्यू खोलना है, उसमें आपका आएगा प्रिंट ऑप्शन। देखिए यहाँ पर आ रहा है प्रिंट ऑप्शन, तो हम प्रिंट ऑप्शन को खोलेंगे तो इस तरह से हमारे पास आ जाएगा प्रिंट का जो है कि हमें क्या क्या चाहिए। अब देखिए यहाँ पर आ रहा है प्रिंट ऑल पेजेस, यदि हमको सारे पेज प्रिंट करने हैं तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे। प्रिंट करंट पेज, अगर हमको केवल वही पेज प्रिंट करना है ये वाला, तो हम प्रिंट करंट पेज करेंगे। और प्रिंट कस्टम रेंज, अगर हमको अलग अलग पेज करने हैं तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे। तो मान लीजिए कि हमको केवल करंट प्रिंट करना है, जो हमारे सिलेबस में है बच्चों हम वही सीखेंगे, ठीक है। अगर आपको सभी प्रिंट करने हैं तो आप प्रिंट ऑल सिलेक्ट करेंगे, केवल यही पन्ना सिलेक्ट करना है तो आप प्रिंट करंट पेज करेंगे। अगर आपको कई अलग अलग पन्ने करने हैं तो आप प्रिंट कस्टम रेंज को सिलेक्ट करेंगे। क्योंकि हमारी बुक में करंट पेज दिया है तो हम उसी को सिलेक्ट करेंगे, तो हम करेंगे प्रिंट करंट पेज। तो अब यहाँ पर हो गया हमारा प्रिंट करंट पेज। नेक्स्ट हमसे क्या कह रहा था, आपको कितनी कॉपीज चाहिए। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कॉपीज, मान लीजिए मुझे चार पांच कॉपीज चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, चार कर देंगे या पांच कर देंगे, पांच कॉपीज। अब जो पेजेस प्रिंट होंगे वो पांच पेजेस प्रिंट होंगे। तो हमारे सिलेबस में इतना ही है बच्चों कि हमें इस तरह से प्रिंट ऑप्शन पे जाके इसको प्रिंट करना है। अब दूसरा तरीका हम सीखेंगे। देखिए बच्चों यहाँ पर ये जो आपको एक पेज पर लेंस जैसी आकृति दिख रही है, ये वाला ये वाला आइकन, ठीक है, आई होप आपको दिख रहा है। टूल बार ये है हमारा, इसमें जो ये वाला आइकन है हमारा, इसको हम कहते हैं प्रिंट ऑप्शन। इसको भी क्लिक करने पर हमारा वही बॉक्स खुल के आ जाएगा जो हमने पहले सीखा था। यहाँ से फिर से हम कोई भी पेज सिलेक्ट कर सकते हैं, कितनी भी कॉपी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हम तीसरा तरीका सीखेंगे। तीसरा तरीका ये है बच्चों कि अगर हमें डायरेक्ट आना है प्रिंट ऑप्शन पे, तो आप अपने जो कीबोर्ड है उसमें कंट्रोल और पी एक साथ दबाएंगे, तो हम कंट्रोल और पी एक साथ दबाएंगे तो भी हमारा ये वाला ऑप्शन खुल के आ जाएगा बच्चों। तो तीन तरीके से हम खोल सकते हैं इसको। जैसे बच्चों अभी हमने एक शॉर्टकट की सीखी। शॉर्टकट की क्या होता है कि किसी भी चीज को हम अपने जो है कीबोर्ड से ही खोल सकें। तो अभी हमने एक सीखा, कंट्रोल और पी एक साथ दबाने पर प्रिंट का बॉक्स ओपन हो जाता है। उसी तरह कुछ और कीज हैं जिन्हें हम पढ़ने वाले हैं।
हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि एमएस वर्ड में बहुत सारे शॉर्टकट कीज हैं, जिनमें से कुछ शॉर्टकट कीज निम्नलिखित हैं। देखिए, अगर हम कंट्रोल और ए दबाते हैं साथ में तो सिलेक्ट ऑल हो जाता है, यानी जो भी लिखा है सब कुछ सिलेक्ट हो जाएगा। कंट्रोल प्लस बी दबाएंगे तो जो भी टेक्स्ट है सभी बोल्ड हो जाएंगे। ठीक है, तो पहले हम उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम कंट्रोल और बी एक साथ दबाएंगे। कंट्रोल और सी दबाने पर हमारा क्या होता है, टेक्स्ट हो या पिक्चर वो कॉपी हो जाता है। कॉपी मतलब उसकी एक और कॉपी हमारे पास बनके आ जाती है। कंट्रोल प्लस पी, इससे प्रिंट होता है, ये हमने अभी सीखा। कंट्रोल प्लस एस, अगर हम कंट्रोल प्लस एस साथ में दबाएंगे तो सेव होती है फाइल। अभी हम इन सबको करके सीखेंगे। कंट्रोल प्लस वी से क्या होता है, पेस्ट। जो भी हमने कट किया है या कॉपी किया है वो चीज हमारी पेस्ट हो जाती है। कंट्रोल प्लस एक्स से कट हो जाती है। कंट्रोल प्लस जेड से अंडू हो जाती है। अंडू का मतलब कि जो भी काम हमने किया है वो एक स्टेप वापस आ जाता है। मान लीजिए हमने किसी चीज को कट कर लिया, अब कट कर लिया और उसके बाद से हमें लगा नहीं नहीं हमको तो इसको काटना नहीं था, तो हम क्या करेंगे, हम कंट्रोल और जेड एक साथ दबाएंगे। तो आइए हम इसको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे सीखते हैं। देखिए, पहला जो हमारा शॉर्टकट की है बच्चों वो है कंट्रोल प्लस ए। जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस ए दबाऊंगी तो पूरा जो हमारा टेक्स्ट है वो सिलेक्ट हो गया बच्चों। ठीक है, दूसरा हमारा है कंट्रोल प्लस बी। देखिए हमने इसको पूरे को सिलेक्ट किया, उसके बाद हम क्या दबाएंगे, कंट्रोल प्लस कंट्रोल प्लस बी, और हमारा जो फॉर्म है वो बोल्ड हो गया। ठीक है, कंट्रोल प्लस बी दबाया, बोल्ड हो गया। नेक्स्ट हमारा है कंट्रोल प्लस सी। तो पहले हमें सिलेक्ट करना पड़ता है, हमने इतना सिलेक्ट किया, हमने किया कंट्रोल और सी एक साथ दबाया, अब ये हमारा कॉपी हो गया। अब इसके बाद आता है कंट्रोल प्लस वी से पेस्ट होता है। अगर मैं कंट्रोल प्लस वी एक साथ दबाऊं तो वही चीज यहाँ दोबारा प्रिंट हो जाती है, एक बार और दबाऊं तो फिर से प्रिंट हो जाती है। अब मान लीजिए मुझे लगता है कि मैंने मुझे ये काम नहीं करना है, अंडू करना है, तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल और जेड दबाएंगे तो वापस से अंडू हो गया, फिर से कंट्रोल और जेड दबाएंगे, वापस से अंडू हो गया। ठीक है, अब मान लीजिए अब हमारा बचा है कंट्रोल प्लस पी, तो वो हमने देखा था, एक बार और देख लेते हैं। कंट्रोल और पी दबाया तो प्रिंट का ऑप्शन खुल गया। अब इसके बाद आता है बच्चों हमारा कंट्रोल प्लस एक्स। कंट्रोल और एक्स हम एक साथ दबाएंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर जो भी लिखा है पहले हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं, इस तरह से सिलेक्ट किया, उसके बाद हमने दबाया कंट्रोल प्लस एक्स, एक्स दबाया तो कट हो गया। अब मान लीजिए हमको पेस्ट करना है तो हम फिर से क्या दबाएंगे, कंट्रोल और वी। तो हमने कंट्रोल और वी दबाया और क्या हो गया, हमारा फिर से प्रिंट हो गया। लास्ट तो हमारा है बच्चों शॉर्टकट की कंट्रोल और एस। जब हम कंट्रोल और एस को साथ में दबाएंगे।
तो सेव का ऑप्शन आ जाएगा। ये फाइल हमें सेव करनी है, ये हमने क्लास सिक्स में सीखा है कि कैसे हम सेव करते हैं। तो यहाँ पर हम इसको सेव कर सकते हैं, तो हम इसको सेव कर देते हैं। हमने आज क्या क्या सीखा बच्चों? हमने सीखा वर्ड डॉक्यूमेंट में इमेज लगाना, फिर हमने क्या सीखा, एमएस वर्ड में टेबल का उपयोग और टेबल इंसर्ट करना, एमएस वर्ड में स्पेलिंग एवं ग्रामर का ग्रामर चेक का उपयोग करना, एमएस वर्ड में डॉक्यूमेंट प्रिंट करना, कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग करना। इस तरह से बच्चों यहाँ पर हमारा ये पार्ट समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम इस पार्ट के अभ्यास कार्य को हल करेंगे। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बच्चों।